Hello friends, technical human boss में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप अपने लैपटॉप से किस टाइप से dvd burn कर सकते हैं। ये मेरे पास dvd राइटर है, एक्सटर्नल dvd राइटर, क्योंकि मेरा जो लैपटॉप का dvd राइटर है वो ख़राब हो गया था। ख़राब भी इसलिए हुआ था क्योंकि उसमें मैंने dvd लगा के नहीं रखी थी। dvd अगर आप लगा के रखते हैं उसमें सेफली तो dvd राइटर कम चांसेस होते हैं उसके ख़राब होने के। लेकिन मेरे पास एक्सटर्नल dvd राइटर है, उसका ख़राब हो गया था, इसीलिए मैं आज आपको लाइव करके दिखाऊंगा इसमें dvd को किस टाइप से बर्न करा जाता है। क्योंकि बहुत सारे लोगों पे इतना सारा डाटा रहता है, बहुत सारा डाटा रहता है, वो फ़ोन मेमोरी में स्पेस घेरते हैं, तो वो डाटा आप अपने dvd में किस टाइप से मैनेज कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे व्यूअर भी हैं जिनको चाहिए कि भाई हमें dvd में सारा डाटा करना है। साढ़े चार जी बी की आपकी तीस रुपये की dvd आती है, उसको आप खरीद लीजिए और साढ़े चार जी बी का आपका डाटा तीस रुपये में आपका कन्वर्ट हो जाता है। तो फ्रेंड चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इसका जो एक्सटर्नल dvd राइटर का दो ऑप्शन रहते हैं यूएसबी के। आपको डबल वाला जो डबल केबल वाला है वही आपको उसमें लगाना है लैपटॉप में, और जो सिंगल वाला है वो नहीं लगाना है, क्योंकि बहुत से लोगों को ये भी कन्फ्यूजन रहता है कि हम कौन सा लगाएं। तो डबल वाला जो उधर वाला दे रखा है वो लगाना है। मैं इसको यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ। और डबल वाला जो केबल है मुझे वही लगाना है। इसमें दो तरह की केबल रहती हैं, बहुत से लोगों को कन्फ्यूजन रहता है कि हम कौन सा लगाएँ। ठीक है फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद आपको बताता हूँ कि आपको dvd burn किस टाइप से करनी है। ठीक है फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे लगा लिया है और उसके बाद मेरा dvd जो है मेरी स्टार्ट हो चुकी है, देख सकते हैं यहाँ पे ब्लिंक होने लगी है dvd. ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं जो इसके अंदर वाली dvd है उसको निकाल लेता हूँ, जो मेरी पुरानी dvd है उसको निकाल लेता हूँ और नई dvd बिल्कुल लेटेस्ट जो dvd है वो मैं इसको इसमें डालता हूँ। पहले मैं बटन प्रेस करता हूँ, बटन प्रेस करने के बाद ये मेरी dvd निकली आती है, नॉर्मल प्रोसेस है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी dvd निकली आई है। dvd निकालने के लिए भी तरीका है, आपको बीच में अंगूठा को दबाए दबाना है हल्के से और साइड वाली उंगली से उठा देना है, यही तरीका है फ्रेंड्स। वरना बहुत से लोग ये लेंस वेंस को कुछ ख़राब कर लेते हैं और उनको ज़्यादा परेशानी आ जाती है। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि आप सही तरीके से इसको लगाएँ। अब इसको दूसरी dvd को जैसे मैं यहाँ पर लगाता हूँ, लगाने का भी ये तरीका है, इसको पहले सेंटर में ले आइए और बीच में सेंटर में ला के इसको दोनों अंगूठे से आराम से प्रेस कर दीजिए, तो ये अच्छी तरीके से मैनेज हो जाती है। बहुत से लोग इसको ज़्यादा प्रेस कर देते हैं, ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, आराम से हल्के से प्रेस करिए तो उसमें भी कट से आवाज़ आ जाती है और आपका जो है इसका मतलब उसमें सेट हो जाती है dvd और अच्छी तरीके से इसमें लग जाती है। ये जी ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है फ्रेंड्स, अब चलते हैं अपने कंप्यूटर के ऊपर। कंप्यूटर के ऊपर हम आ चुके हैं यहाँ पे। उसके बाद अब आपको क्या करना है, माई कंप्यूटर को ओपन कर लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, जैसे कि मैं यहाँ पे माई कंप्यूटर को ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे दो dvd राइटर आ रहे हैं। एक तो जो ख़राब dvd राइटर है जो लैपटॉप का ही है, ख़राब dvd राइटर वो सीधे हाथ वाला है, ये राइट हैंड साइड पे जो देख रहे हैं आप DVD R W drive G, ये लैपटॉप का है। और जो मैंने अभी लगाया है लेनोवो वाला, वो ये वाला है जो मैंने अभी dvd लगाई हुई है। अब आपको dvd burn करने के लिए सबसे पहले आपको डबल क्लिक यहाँ पर कर देना है।
जैसे ही आप डबल क्लिक करेंगे यहाँ पे एक नाम चूज़ करने के लिए आएगा। आप इस डीवीडी का नाम किस टाइप का रखना चाहते हैं, यहाँ पे यहाँ पे डेट आ रही है, लेकिन आपको यहाँ पे नाम चूज़ करना है। जैसे कि मैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट लिख लेता हूँ। यहाँ पे जैसे कुछ भी आप नाम चूज़ कर सकते हैं, अपने नाम से भी चूज़ कर सकते हैं, या कुछ भी जो भी आप डीवीडी का नाम चाहते हैं वो यहाँ पे चूज़ कर लीजिए। उसके बाद आपको नीचे की साइड एक ऑप्शन दिख रहा है with a C D D V D player. हमें with a C D D V D player वाले ऑप्शन पर क्लिक करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही हम यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद आप हमारी जो फाइल है वो खुल चुकी है। देख सकते हैं यहाँ पे ये विंडो फुल है। मैं यहाँ पे इसको हाफ विंडो कर लेता हूँ। जो बीच वाले का जो पॉइंट है इस पे रिस्टोर डाउन वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, तो मेरी विंडो ये खुली रहेगी ताकि मैं इसमें आसानी से कॉपी कर सकूँ। जैसे नॉर्मल कॉपी करते हैं, कॉपी पेस्ट जो करते हैं वो हमें करना है। जैसे यहाँ पे मेरे लेटेस्ट सॉन्ग है, इनको ये वाला जो फोल्डर है मुझे इसमें बर्न करना है, मतलब कि इसमें मुझे बर्न डिस्क करना है, डिस्क में ये गाने डालने हैं। ये गाने हो, फोटो, वीडियो, ऑडियो कुछ भी हो, मैं यहाँ पे गाने डाल के आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं लेटेस्ट सॉन्ग वाला ये ऑप्शन, ये फोल्डर है, इसको मैं कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पे जो मेरा डीवीडी राइटर वाला ऑप्शन है, डीवीडी वाला ऑप्शन है, यहाँ पे जाके मुझे पेस्ट कर देना है। यहाँ पे खाली जो जगह है यहाँ पे मुझे जाके पेस्ट कर देना है। जैसे ही मैं पेस्ट करूँगा तो ये मेरा अभी बर्न नहीं हुआ है। बहुत से लोग सोचेंगे यहाँ पे बर्न हो गए। देख सकते हैं नीचे भी ऑप्शन आया you have file waiting to burn to disk, ये भी वेट कर रहा है कि आप अपनी फाइल को बर्न कर लीजिए। यहाँ पे जब तक ये लोगो आता है शॉर्टकट टाइप का, लेटेस्ट सॉन्ग पे देख सकते हैं शॉर्टकट टाइप का ये लोगो आ रहा है, इसका मतलब अभी बर्न नहीं हुई है। बर्न करने के लिए बर्न टू डिस्क पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप बर्न टू डिस्क पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट के बटन पे यहाँ पे क्लिक कर देना है, तो आपकी जो डीवीडी है वो बर्न होनी स्टार्ट हो जाएगी। देख सकते हैं यहाँ पे burning the data to file to disk, इसका मतलब आपकी फाइल बर्निंग होने स्टार्ट हो गई है। ये कुछ टाइम लेगा, जितने भी आपका जितने एमबी डाटा होगा, जितने ज़्यादा वो जगह घेरेगा उसके हिसाब से वो देर ले सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद जैसे ही आपके बर्न हो जाएगी उसके बाद फिनिश वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करने लेना। जैसे ही आप फिनिश वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स, ये फिनिश वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपका जो डीवीडी है वो निकल जाएगी। निकलने के बाद आप उसे दोबारा से इंसर्ट करिए और दोबारा से ओपन करके देखिए। ओपन करने के बाद आप देखेंगे कि मेरा किसी भी तरीके का यहाँ पे शॉर्टकट नहीं आ रहा है। देख सकते हैं लेटेस्ट सॉन्ग सारे यहाँ पे डल चुके हैं। और एक चीज़ की और बताना चाहता हूँ, यहाँ पे आकर राइट क्लिक करके अगर आप यहाँ पे डिलीट करना चाहेंगे कोई भी गाना तो डिलीट का ऑप्शन यहाँ पे नहीं आएगा, क्योंकि बर्न करने के बाद कोई भी डिलीट का ऑप्शन डिलीट नहीं होता है। इसमें डिलीट करने वाली अलग डीवीडी आती हैं, लेकिन जो तीस चालीस रुपये की जो डीवीडी आती हैं उनमें डिलीट वाला ऑप्शन नहीं आता है। ये देख सकते हैं मैं कोई सा भी यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ, कितने भी गाने सेलेक्ट कर लूँ या कुछ भी कर लूँ, यहाँ पे डिलीट वाला ऑप्शन नहीं आएगा। उसके लिए आपको अलग परचेज़ करनी पड़ती है, वो थोड़ी महंगी आती है डीवीडी। ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको और भी कोई प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा। Thanks for watching.